अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, this is Safi with you. दोस्तों, जैसा कि हमने अनाउंस किया कि हम एक सीरीज़ पूरी चलाएंगे best bank for Roshan digital account के लिए। इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आपके कमेंट्स के ऊपर डिसाइड होगा कि कौन से बैंक के लिए पहले वीडियो बनाई जाए। तो जो इंट्रोडक्शन वीडियो में सबसे ज़्यादा कमेंट्स आए वो थे MCB बैंक से रिलेटेड। तो आज हम MCB bank Roshan digital account की तमाम डिटेल्स देखेंगे और इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि कोई चीज़ इसमें रह ना जाए। अगर रह भी गई तो आप लोग कमेंट में क्वेश्चन कर देगा, मैं दोबारा देख के उसका जवाब आपको कमेंट में दे दूंगा। तो चलें इसकी स्टार्टिंग करते हैं। जो MCB का Roshan Digital Account है उसमें जो ये सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं उसमें है Roshan Apni Car, उसमें है home loan, MCB debit card, MCB credit card और गवर्नमेंट ऑफ Pakistan की सिक्योरिटीज़, उसके अलावा रियल एस्टेट। ये वो तमाम सर्विसेज हैं जो कि अगर आप MCB में Roshan Digital Account ओपन करते हैं तो आप इससे फ़ायदा उठा सकते हैं। अच्छा, अब इसकी तमाम सर्विसेज को देख लेते हैं एक एक करके। तो जो सबसे पहली सर्विस है वो है Roshan Apni Car. यहाँ पे मैं टाइम सेव करूँगा क्योंकि Roshan Apni Car के ऊपर MCB बैंक की जो पूरी स्कीम है वो मैंने उसकी अलग वीडियो पूरी बना के मैं डिटेल में बता चुका हूँ। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप वो वीडियो देखकर Roshan Apni Car के बारे में तमाम तफसीलात उसमें देख सकते हैं। अब इसमें बात करते हैं जो दूसरा है वो है होम लोन। तो अगर आपने Roshan Digital Account ओपन किया है तो आप किस तरीके से होम लोन हासिल कर सकते हैं और उसकी क्या डिटेल्स हैं, अब हम उसको यहाँ पे देख लेते हैं। अच्छा, अब यहाँ पे जो ये होम लोन के बारे में बता रहा है, ये कह रहा है कि अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं तो 50 मिलियन तक यानी कि 5 करोड़ रुपए तक जो है वो आप इसमें ले सकते हैं और अगर इससे ज़्यादा भी लेना चाहें तो वो भी उसके लिए भी अप्लाई किया जा सकता है। अच्छा, उसका जो है वो क्राइटेरिया क्या है, कौन कौन उसमें अप्लाई कर सकता है या ले सकता है। देखें, जो भी एप्लीकेंट है वो पाकिस्तानी नेशनल होना चाहिए, ठीक है, और बाहर रहता हो, मुल्क से बाहर रहता हो और उसकी जॉब जो है परमानेंट हो या कॉन्ट्रेक्चुअल हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन उसकी जो मिनिमम नेट मंथली सैलरी है वो 5 लाख रुपए या उसके इक्विवेलेंट जो भी फॉरेन करेंसी है उसमें होनी चाहिए, तो वो इसमें अप्लाई कर सकता है। एनआईसी हो आपके पास और कम से कम 6 साल का एक्सपीरियंस हो, जिसमें से 2 से 4 साल जो है वो आपने Pakistan से बाहर काम किया हुआ हो। अच्छा जी, जो आ, अगर कोई पाकिस्तानी उसके पास डुअल नेशनलिटी है तो वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है। और लोकल को बोरोवर की जो रिक्वायरमेंट है वो लाजमी होगी इसमें, ताकि वो आपका कोई भी ब्लड रिलेटिव हो सकता है। अच्छा, एक साल का banking रिलेशनशिप आपका होना चाहिए Pakistan में। उसके अलावा आपकी जो एज है वो 25 साल से छोटी नहीं होनी चाहिए और 70 साल से बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो ये मैंने आपको बता दिया इनके जो होम लोन की बारे में है। Roshan Digital Account खोलने के बाद इस सर्विस का मैंने आपको बता दिया।
अच्छा, अब इसमें एक सर्विस है कि आप रियल इस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो रियल इस्टेट में इन्वेस्ट अगर आप कर सकते हैं Roshan Digital Account के थ्रू, तो उसमें यही है कि अगर आपका जो अकाउंट है वो Pakistani Currency में हो, कस्टमर क्या करेगा, वो प्रॉपर्टी फाइंड करेगा और आ, उसको परचेज़ करने के लिए बैंक में बताएगा कि भाई ये इसकी तमाम डिटेल्स हैं, बायर की ये डिटेल्स हैं और ये प्रॉपर्टी में जिसमें मैं इन्वेस्ट करना चाहता हूँ। तो उसके बाद बैंक जो है उसकी प्रॉपर्टी की वैल्यू को जो है वो जो भी अप्रूव वैल्यूएटर है उनके थ्रू जो है उसकी वैल्यू निकलवाएगा और वो State Bank की गाइडलाइंस के मुताबिक उसकी वैल्यूएशन करेगा। उसके बाद बैंक जो है वो एक लॉयर के थ्रू जो है एक search report, title search report होती है, वो अरेंज करेगा। उसके बाद बैंक जो है वो प्रोसेस कर देगा payment bankers check के ज़रिए, जो कि RDA account जो कस्टमर का है उसके थ्रू होगी। उसके बाद जो है कस्टमर को जो है ना वो तमाम टैक्सेस और ड्यूटीज़ और जितनी भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड परचेज और शेयर कॉपीज़ होंगी, तब सब चीज़ें जो है वो बैंक के साथ शेयर करनी पड़ेंगी और इसमें तमाम जो भी प्रॉपर्टी से रिलेटेड और जो रूल्स हैं वो अप्लाई होंगे, ठीक है। अच्छा, ये मैंने आपको बता दिया रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट के बारे में। अब इसमें जो ऑप्शन है कि आप Pakistan स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट कर सकते हैं इस Roshan Digital Account के थ्रू। उसमें यही है कि अगर आप Non Resident Pakistani हैं, अब आप स्टॉक एक्सचेंज में पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। PKR का Roshan Digital Account आपका होना चाहिए। आपने सिंपली जो है जो MCB का एक ऑनलाइन मोबाइल banking portal जो होगा, जब आप Roshan Digital Account open कर लेंगे तो एक मोबाइल banking portal आपको फराहम किया जाएगा। उसमें आपने सिंपली जाना है, उसमें एक ऑप्शन है Pakistan स्टॉक एक्सचेंज का, उसको आपने सिलेक्ट करना है। उसमें कुछ स्टेप्स हैं 2 3 4 इस तरीके से। पहला तो आप ये कर चुके हैं लॉगिन जाके, तो वो आपको फॉलो करने हैं और सिंपली आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट कर सकते हैं Roshan Digital Account के थ्रू। ये बड़ा आसान कर दिया और बहुत अच्छा मौका है। स्टॉक एक्सचेंज जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है ग्रो करेगी इस साल, तो आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। अच्छा, अब इसमें कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको बता दूं। आप इसमें करंट अकाउंट भी खोल सकते हैं, सेविंग अकाउंट भी खोल सकते हैं और मल्टीपल करेंसीज़ में खोल सकते हैं। Pakistani Currency, डॉलर है, यूरो है, GBP है। उसके अलावा internet banking, funds transfer, bill payments, ये सब फ्री होगा। चेक बुक फ्री मिलेगी, debit card, credit card free मिलेगा और फ्री डिलीवरी होगी इसकी। और फॉरेन रिमिटेंस यानी कि रिपेट्रिएशन, जब आप पैसा वापस मंगवाएंगे तो उसकी कोई फ़ीस नहीं होगी। ये लोग बहुत सवाल करते हैं ये वाला, तो ये आप यहाँ पे क्लियर कर दिया इन्होंने। उसके अलावा आपको ई स्टेटमेंट मिलेगा, वो भी फ्री ऑफ चार्ज है। अच्छा, Naya Pakistan Certificate में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। Naya Pakistan Certificate से रिलेटेड, चाहे वो इस्लामिक हो या नॉन इस्लामिक हो, मैंने काफ़ी वीडियोस बनाई हैं, आपको मेरे चैनल पे मिल जाएंगी, उसका लिंक भी मैं शेयर कर देता हूं, तो वो ज़रूर देखें कि Naya Pakistan Certificate के क्या रेट्स हैं, क्या डिटेल्स हैं, तमाम उसमें मौजूद हैं, तो उससे आपको फ़ायदा होगा। Pakistan स्टॉक एक्सचेंज का मैंने आपको बता दिया।
गवर्नमेंट ऑफ Pakistan की सिक्योरिटीज़ जो अदर आपकी जो सिक्योरिटीज़ होती हैं गवर्नमेंट की, जो इन्वेस्टमेंट सर्टिफिकेट्स वगैरह होते हैं, उसमें भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं। रियल एस्टेट का मैंने आपको बताया यूज़ कर सकते हैं। होम लोन फैसिलिटी के बारे में बताया, Roshan Apni Car के बारे में बताया, चैरिटेबल डोनेशन सब आप कर सकते हैं। जो लोग बाहर से ज़कात देना चाहते हैं, सदका देना चाहते हैं, वो रोशन समाजी खिदमत, ये एक सर्विस है, आ, ये जो कि Roshan Digital Account के लिए रिसेंटली उन्होंने स्टार्ट की है। आप रोशन समाजी खिदमत को यूज़ करते हुए डायरेक्टली यहाँ से अपनी ज़कात वगैरह भी भेज सकते हैं। अच्छा, ये आ, फ़ीस और चार्जेस तो मैंने आपको बताया कि काफ़ी सारी चीज़ें इसमें फ्री हैं, लेकिन ये जो तमाम चीज़ें जो फ्री हैं इसके लिए एक एक चार्ज है जो कि टोटल डिडक्शन के तौर पे किया जाएगा हर Roshan Digital Account में से। आ, वो आ, सिर्फ एक रुपये सोलह पैसे है जो कि आपके अकाउंट में से कटेगा। आ, सिर्फ ये मंथली चार्जेस हैं एक रुपया सोलह पैसे, जो कि <laughs> समझ लें ना होने के बराबर है। बहरहाल, तो अब हमने ये तमाम सर्विसेज इसमें देखी। अब इससे रिलेटेड कुछ ऐसे सवालात होते हैं जो लोग ज़्यादातर करते हैं, उनकी तरफ नज़र डाल लेते हैं कि आ, कौन कौन एलिजिबल है। ये तो आपको बता दिया मैंने, जो कि नॉन रेजिडेंट्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं, और जो रेजिडेंट हैं लेकिन जिनकी प्रॉपर्टी मुल्क से बाहर है और उन्होंने उसको शो अप किया हुआ है, बताया हुआ है और तमाम टैक्सेस वगैरह हर चीज़ दी हुई है, वो भी इसमें कर सकते हैं, Roshan Digital Account को ओपन कर सकते हैं। अगर आपका पहले से कोई अकाउंट है उसको कन्वर्ट किया जा सकता है क्या? नहीं जी, कन्वर्ट नहीं कर सकते। Roshan Digital Account में आपको इसके लिए अलग से ही ओपन करना पड़ेगा। कैसे इसको ओपन करना है? अच्छा, इसके जो एक पोर्टल है जिसमें आपको फॉर्म वगैरह भरना होता है, तो उसके लिए MCB के अपने चैनल के ऊपर जो है वो पोर्टल को किस तरीके, फॉर्म को किस तरह भरना है, बड़ा अच्छे अंदाज में बताया गया है, तो उसका लिंक भी मैं शेयर कर देता हूँ। अगर आपको फॉर्म भरने में मुश्किल हो रही है तो वो आप वीडियो देख के उसमें ईज़िली भर सकते हैं। आ, वो अंग्रेज़ी में अगर आपको कोई, किसी को भी कोई मुश्किल हो रही हो तो सवाल कर सकता है, मैं उसके बारे में भी जवाब आपको दे दूँगा। अच्छा, इसके अलावा जो बहुत सारे सवाल आते हैं मैं सब पर नहीं जाऊंगा, जो जो मेन चीज़ें हैं उसके ऊपर जाएंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट देने हैं वो मैं आपको बता दूं। देखें, जहाँ पे भी आप काम करते हैं वहाँ से आप अपना सर्टिफिकेट ले लें, ठीक है ना, कि मैं वहाँ जॉब करता हूँ। आपका जो वर्क परमिट है यानी कि आपका इकामा वगैरह और वर्क परमिट, यानी कि मैं समझता हूँ अगर वीज़े की कॉपी भी अगर आप दे दें तो अच्छी बात है। अगर आप किसी ऐसे मुल्क में रहते हैं जहाँ पे टैक्स भरना पड़ता है तो वहाँ के फॉरेन टैक्स रिटर्न्स की कॉपी, सैलरी स्लिप की कॉपी, अगर आप कहीं किराए पे रहते हैं तो रेंट एग्रीमेंट की कॉपी, और अगर आपने कहीं इन्वेस्टमेंट्स वगैरह की हुई हैं तो अगर ज़रूरत पड़ी तो, अगर आपको अपनी इनकम ज़्यादा दिखानी है तो उस सर्टिफिकेट्स की कॉपी भी आपको देनी पड़ेगी ताकि आपके तमाम डॉक्यूमेंटेशन पूरी हो सके। अच्छा जी, अगर ये भी लोग सवाल करते हैं भाई मैं अपना सारा डेटा दे रहा हूँ, सिक्योर है कि नहीं? बिल्कुल आपका डाटा सिक्योर होगा, ऐसी बात नहीं है। बैंक्स वगैरह में आप अकाउंट खोलते हैं तो डाटा सिक्योर होता है। अगर एक से ज़्यादा Roshan Digital Account, जी हाँ आप खोल सकते हैं, बिल्कुल खोल सकते हैं, लेकिन हर करेंसी में एक ही खोल सकते हैं। PKR में एक खोल सकते हैं, USD में एक खोल सकते हैं, इस तरीके से आप डिफरेंट खोल सकते हैं और और करंट और सेविंग अकाउंट भी अलग अलग खोल सकते हैं। तो इस तरीके से ज़्यादा अकाउंट्स आप खोल सकते हैं अगर आप चाहें तो।
प्रॉफिट payment वगैरह के लिए क्या फ्रिक्वेंसी है, क्या रेट्स हैं, अगर Roshan Digital Account होगा, देखें ये मैं तफसील से बता चुका हूँ आपको अपनी वीडियोस में कि क्या रेट्स होंगे। आप मेरी जो Roshan Digital Account की मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में लिंक दिया था उसको देखेंगे तो, तो उसमें तमाम रेट्स मौजूद हैं। और उसके अलावा Naya Pakistan Certificate की तो मैंने कैलकुलेशन भी एक्सेल के ऊपर करके दिखाई है, उसकी वीडियो भी मौजूद है, वो भी आप देख सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा कुछ जो मेन सवालात अगर मैं देख लूँ कि फ़ंड्स ट्रांसफ़र जो है आ, कैसे किए जाएंगे, सिंपली देखें वो तो आप MCB के जो जो भी आपका अकाउंट होगा उसमें आप ट्रांसफ़र कर देंगे, डिटेल्स स्विफ्ट कोड वगैरह सब चीज़ें डालते हैं और उसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो जैसे आप नॉर्मल अब ट्रांसफ़र करते हैं अपने अकाउंट में Pakistan में, इसी तरीके से Roshan Digital Account में करेंगे। अच्छा जी, आ, ये सारे सवालात हैं और इसके अलावा मेरा ख्याल है कि कोई ऐसा आ, सवाल नहीं बचा जिसमें जो है आपको कोई ज़्यादा प्रॉब्लम हो। मोबाइल banking का एक सवाल और था जो कि मैं समझता हूँ बता देना चाहिए। मोबाइल banking ज़रूर आपको मिलेगी और जहाँ पे भी आप रहते हैं आप अपना वहाँ का नंबर उसमें रजिस्टर्ड कर सकते हैं ताकि आप इजीली जो है ऑनलाइन जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं उसको यूज़ कर सकें। तो ये था MCB के बारे में Roshan Digital Account की तमाम डिटेल्स। आपका कोई भी क्वेश्चन है मज़ीद आप कर सकते हैं। पर्सनली मैं ख़ुद भी MCB बैंक को बड़ा प्रेफर करता हूँ क्योंकि बड़ा अच्छे अंदाज़ में इन्होंने तमाम चीज़ें जो है वो एक्सप्लेन की हैं। अब आप देखें इसमें रियल एस्टेट हो, स्टॉक एक्सचेंज हो, उसके अलावा आपकी Naya Pakistan Certificate हो, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ हो, Roshan Apni Car हो, तमाम सर्विसेज से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इंशाल्लाह अब आ, मैं नेक्स्ट अब आप लोगों के कमेंट्स देखूंगा कि कौन से बैंक के ऊपर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं, तो उसके साथ आपके साथ मुलाकात होगी। आपका दोस्त Safiullah Wasiullah, अस्सलाम वालेकुम।